Hello students, welcome to Abhimanyu IAS. I am Gurvinder Kaur, senior faculty at Abhimanyu IAS. और आज हम यहाँ पे स्टूडेंट punjab civil services के लिए जो हमारा एग्जाम है उसके लिए हम देखते हैं यहाँ पे PYQ for the mains examination. ठीक है जी, तो मेंस एग्जामिनेशन के लिए हम यहाँ पे PYQ देखेंगे स्टूडेंट और उसको समझेंगे। क्लियर स्टूडेंट, सबसे पहले नोटिफिकेशन आपकी कभी भी आउट हो सकती है, you know that. ठीक है, ट्रस्ट मी स्टूडेंट, इस साल आपकी नोटिफिकेशन आउट हो जाएगी डेफिनेटली। ठीक है जी, तो आप अपनी प्रिपरेशन जो है उसको आप फुल स्पीड पे रखिए, कंसिस्टेंसी के साथ रखिए और फोकस के साथ आप अपनी पढ़ाई करते रहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपके फ्रेंड ने बोला कि भाई पेपर तो नहीं आएगा, ठीक है आप छोड़ दो, ठीक है, और फिर क्या हो नेक्स्ट टू टू थ्री मंथ में आपकी नोटिफिकेशन आउट हो जाए, एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाए, आप सोचो कि क्या एक फ्रेंड के पीछे लग के टीचर की बात मानी नहीं मैंने अपनी और प्रिपरेशन छोड़ दी और मेरा सिलेक्शन हुआ नहीं। तो ऐसी मिस्टेक बिल्कुल मत करना, ठीक है। ठीक है जी, तो नहीं करोगे मिस्टेक, प्रॉमिस करते हो या नहीं करते? ठीक है, बिल्कुल अपनी प्रिपरेशन जारी रखना, ठीक है। इस साल आपका एग्जाम डेफिनेटली कंडक्ट होगा ही होगा। नेक्स्ट स्टूडेंट जो आज हम पेपर डिस्कस करेंगे वो करेंगे हम पेपर नंबर फोर। ठीक है, पेपर नंबर फोर डिस्कस करेंगे। क्या हो जा रहा है इसको, पेपर नंबर फोर डिस्कस करेंगे स्टूडेंट। अच्छा, इससे पहले हमने कितने कितने पेपर डिस्कस कर लिए, थोड़ा सा थोड़ा आइडिया लेते हैं। सबसे पहले तो हमने जीएस पेपर वन देखा था 2018 का, 20 का पेपर पहले ही हो चुका है। फिर हमने देखा था जीएस पेपर टू, फिर हमने देखा जीएस पेपर थ्री, और आज हम देखते हैं मेंस का PYQ for the PYQ देखते हैं student for the GS paper three four, sorry four के लिए हम यहाँ पे देखते हैं, स्टडी करते हैं। ठीक है जी, ओके। तो student please give me one second, ठीक है, मैं पीडीएफ लगा दूं और एंड आफ्टर दैट हम अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। ठीक है, just give me one second, one second student. Okay okay student, see here student, हमारा जनरल स्टडी का जो पेपर फोर है वो हमने यहाँ पे ओपन कर लिया है। वही सेम हमारा रहेगा स्टूडेंट, टू टू फिफ्टी मार्क्स का ये पेपर है स्टूडेंट। ठीक है जी, इसको करते हैं स्टूडेंट हम यहाँ पे सॉल्व। ठीक है, ओके, ठीक है। तो सी here student, सबसे पहले आपके टोटल क्वेश्चन कितने रहते हैं, फिफ्टीन क्वेश्चन रहते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो है वो हमारा यहाँ पे स्टूडेंट इन्वायरमेंट से है and it's a very interesting question, मतलब one of the favourite question है मेरा। अगर मुझे क्वेश्चन लिखने को आ जाए ये क्वेश्चन तो मतलब बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन लिख सकते हैं, क्योंकि ये जो है ये हर साल एक तो न्यूज़ में रहता है एवरी ईयर।
Every year it is in news. Why? Because Delhi pollution, पता है ना आपको दिल्ली पोल्यूशन, ठीक है, इंडिया की कैपिटल है स्टूडेंट हो। कहता Delhi blanket in toxic haze has become a gas chamber, list the major causes and possible mitigation measures. तो कैसे स्टार्ट करोगे इस क्वेश्चन को? तो सबसे पहले स्टूडेंट आप ये बताओगे थोड़ा सा इंट्रोडक्शन के अंदर कि एक्चुअल में पोल्यूशन है क्या भाई, पोल्यूशन है क्या, ठीक है। सबसे पहले थोड़ा सा पोल्यूशन के बारे में एक लाइन लिखोगे, फिर थोड़ा डेटा लिखोगे कि जो दिल्ली है वो वर्ल्ड की जो मोस्ट पोल्यूटेड सिटीज है उसके अंदर दिल्ली का नाम है। फिर क्या लिखोगे आप, फिर आप बॉडी लिखोगे। तो बॉडी के अंदर सबसे पहले क्या लिखोगे, रीजंस, रीजंस लिखोगे स्टूडेंट। और रीजंस ऐसे नहीं सिंपल सिंपल लिखने बैठ गए, जी सबसे पहला रीजन आपका आ, ये क्या बोलते हैं अपना स्टबल बर्निंग, दूसरा इंडस्ट्रीज, तीसरा एक इंफ्रास्ट्रक्चर जो वहाँ पे कंस्ट्रक्ट हो रहा है, व्हीकल्स, पोल्यूशन, ठीक है, इंडस्ट्रीज, ऐसे छोटे मोटे लिख के और फिर आपने काम खत्म कर दिया। नहीं, ऐसे नहीं student, this is not the standard way to write a mains question. कैसे लिखना है? सबसे पहले स्टूडेंट आप लिखोगे जियोग्राफिकल रीजंस, ऐसे लिखोगे जियोग्राफिकल रीजन। मैं प्लेन पेज पे पेज पेपर लेती हूँ, उससे ज़्यादा क्लियर होगा। तो जब आप रीजंस लिखते हो स्टूडेंट, तो रीजंस कैसे लिखोगे? सबसे पहले जियोग्राफिकल रीजंस, जियोग्राफिकल रीजन, क्योंकि ये एक लैंडलॉक कैपिटल है स्टूडेंट, कोई सी नहीं लगता इसके चारों तरफ। जो विंड की स्पीड है यहाँ पे वो क्या रहती है, स्लो रहती है, ठीक है। दूसरा, due to western disturbance in winter season. होता क्या है, क्योंकि उधर से वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस आ जाती है, जैसे ये देखो this is our India, तो ये ऊपर है हमारा, यहाँ पे रह जाता है दिल्ली। जब यहाँ से वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस हमारी आती हैं तो इधर क्या होता है, नवंबर जो हमारा अक्टूबर का मंथ होता है, अक्टूबर सितंबर नवंबर जो होता है, वहां पे क्या होता है उस टाइम पे हमारे यहाँ पे जो स्टबल है उसको बर्न किया जाता है। स्टबल क्या होता है बच्चे? स्टबल होता है जो राइस के पीछे का जो कचरा बच जाता है, जो ना राइस की राइस की कल्टीवेशन के टाइम पे, ठीक है, जो पीछे बच जाता है उसका रेजिड्यू बच जाता है, उसको क्या कर दिया जाता है, बर्न कर दिया जाता है, क्योंकि होता क्यों बर्न करते हैं? क्योंकि वो डिस्पोज नहीं होता, मतलब कि वो डिग्रेड नहीं होता बहुत जल्दी सॉइल के अंदर, कि मतलब आप उसको मिक्स कर दो और बड़ी जल्दी वो डिग्रेड हो जाए, ऐसा नहीं है, क्योंकि उसके अंदर सिलिका कंटेंट ज़्यादा होता है, इसलिए वो बहुत जल्दी क्या नहीं हो पाता, डिग्रेड नहीं हो पाता। और ऊपर से फार्मर्स के ऊपर, अ, यू नो प्रेशर होता है सीजन का, किसका, नेक्स्ट सीजन का, किसका, वीट का। तो फार्मर्स को बड़ी जल्दी रहती है कि हाँ जी वीट कल्टीवेशन हो जाए, क्योंकि विंटर आ चुकी होती है। सो दैट्स वाई स्टूडेंट वो क्या करते हैं, उसको जल्दी से फार्म को क्लियर करने के लिए, लैंड को क्लियर करने के लिए वो स्टबल क्या कर देते हैं, पूरा का पूरा बर्न कर देते हैं, रेजिड्यू सारा बर्न कर देते हैं, जितना भी चावल का रिमेनिंग रह जाता है। वो जो यहाँ पे जब बर्निंग हो रही होती है स्टूडेंट, तो बहुत ज़्यादा स्मोक जो है वो कहाँ आ जाता है, स्काई में आ जाता है, एटमॉस्फेयर में आ जाता है। ऊपर से हवा जो है वो क्या करती है, पंजाब हरियाणा से वो मूव करती है टुवर्ड्स दिल्ली, तो सारा जो धुआँ है वो किधर की तरफ चला जाता है, हमारा दिल्ली की तरफ चला जाता है। दैट्स वाई जो दिल्ली है वो एक पूरा गैस चैम्बर बन जाता है टॉक्सिक यहाँ पे गैस की वजह से। सो, ये एक क्या है हमारा जोग्राफिकल रीजन। और भी लिख सकते हैं बट आगे बात करते हैं स्टूडेंट। नेक्स्ट जो है वो हमारा है सेकंड जो है दैट इज इकोनॉमिकल रीजन। क्या रीजन होगा इकोनॉमिकल? इकोनॉमिकल रीजन क्या हो सकते हैं, क्या रीजन हो सकते हैं? सबसे पहले कंस्ट्रक्शन ऑफ कंस्ट्रक्शन, बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन होता है इकोनॉमिकल पर्पज से, जिसकी वजह से डस्ट, स्मोक, बहुत सारी गैसेज रिलीज होती है। दूसरा vehicle pollution, vehicle pollution. Third one is industry. और क्या है फिर अगला, और क्या रीजन होगा फिर हमारा नेक्स्ट जो रीजन होगा थर्ड नंबर पे, ये तो हो गया इकोनॉमिकल रीजन, फिर क्या लिखोगे आप थर्ड नंबर पे लिखोगे पॉपुलेशन, डेंस पॉपुलेशन। अब पॉपुलेशन पॉइंट में आप आगे लिखो ड्यू टू माइग्रेशन एंड बहुत ज़्यादा डेंस एरिया है, इतने किलो पर स्क्वायर किलोमीटर में इतने लोग रहते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्या है, बहुत ज़्यादा क्या है, सफोकेशन बहुत ज़्यादा है, विंड्स का फ्लो नहीं होता, इसलिए पोल्यूशन जो है वो वहीं पे क्या हो जाता है, ट्रैप होके रह जाता है। ठीक है, फिर आप आओगे स्टूडेंट सोल्यूशन पे। स्टूडेंट सोल्यूशन क्या क्या हो सकते हैं बताओ, एक ही क्वेश्चन है, इसको हम बहुत अच्छे से समझ लेते हैं सो दैट बाकी क्वेश्चंस को आप आराम से कर सको। ठीक है, बताओ क्या क्या सॉल्यूशन हो सकते हैं। सॉल्यूशन क्या हो सकता है? सबसे पहले स्टबल बर्निंग, स्टबल बर्निंग को स्टूडेंट हमें रोकना होगा, स्टॉप द स्टबल बर्निंग। दूसरा क्या हो सकता है, इंडस्ट्रीज, इंडस्ट्रीज जो हैं उनको आउटर एरियाज के अंदर लेके जाने की जरूरत है। जितनी भी पॉल्यूटेड इंडस्ट्रीज हैं, rules and regulations, rules and regulations जो हैं हमारे एनवायरनमेंट से रिलेटेड वो बहुत ही स्ट्रिक्टली फॉलो होने चाहिए। कहाँ पे, हमारे कैपिटल के अंदर।
ठीक है, ओके। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स आप सोल्यूशन लिख सकते हैं। समझ में आई बात, कैसे लिखना आपको मेंस का क्वेश्चन कैसे एड्रेस करना है। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, कहता है what is active and passive immunization. किसका क्वेश्चन है? जनरल साइंस का क्वेश्चन है, जनरल साइंस का क्वेश्चन है और मैंने पढ़ाया हुआ है आपको active and passive immunity, active and passive immunization and also discuss the role of second and third generation vaccine in controlling hepatitis. आपको पता है ना हेपेटाइटिस कितने टाइप का होता है? तीन टाइप का viral disease, hepatitis A, B and C. तो पता होना चाहिए स्टूडेंट एक्टिव पैसिव इम्यूनाइजेशन क्या चीज है। नेक्स्ट है what are the major causes of Kerala flood and what could be the possible mitigation measures. Kerala flood किसकी वजह से आई थी? एक डैम की वजह से जो तमिलनाडु में बना हुआ है। ठीक है, ये उस टाइम के करंट न्यूज है। नेक्स्ट क्या है, फिर से स्टूडेंट हमारा जर्नल, जर्नल साइंस का क्वेश्चन है स्टूडेंट, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। कहता है what are the monoclonal antibodies and what their role in diagnosis and therapies of various disease. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से साइंस का क्वेश्चन है हमारा, write a note on LiFi and differentiate between LiFi and WiFi. ठीक है, पता होना चाहिए लाईफाई एंड वाईफाई के अंदर क्या डिफरेंस है, ये हमने हमारी साइंस एंड टेक्नोलॉजी में बहुत अच्छे से कवर किया हुआ है। The discovery of graphene in a form of carbon is thought to be a wonder material which will be change the world in many ways. Write a short note on graphene and its possible impact on the industry. ये क्वेश्चन जो है ये स्टूडेंट आपका नैनो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है, नैनो साइंस का क्वेश्चन है स्टूडेंट। और ग्रेफाइन और कार्बन के ऊपर जितना हमने डिस्कशन किया डिटेल वे में, इतना शायद ही किसी ने क्लास में किया होगा। ठीक है, कैसे वो एज ए सेमी कंडक्टर बहुत ही गुड कंडक्टर में है ना, बहुत सारे उसके रोल्स एंड रेगुलर, बहुत सारे ग्रेफीन जो है वो एक ऐसे मतलब यू नो आपको पता है वो एक गुड कंडक्टर है किसका, इलेक्ट्रिसिटी का। फिर नेक्स्ट स्टूडेंट क्वेश्चन जो है वो भी हमारा किससे है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी से क्वेश्चन है। और क्वेश्चन किसका है हमारा, रोबोटिक्स का क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा है, roles of robotics in medical science. हर चीज में हमारा रोबोट जो है वो हमें हेल्प कर सकता है। कोविड नाइन्टीन पे आपने बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी चाइना की, जहाँ पे ह्यूमन बीइंग की नीड नहीं है एक मेडिकल इमरजेंसी सिचुएशन के अंदर। रोबोट जो है वो बहुत कुछ कर सकता है, वो क्लीनिंग में हेल्प करवा सकता है, वो हमें ऐसी ऐसी सर्जरी परफॉर्म करने में हेल्प कर सकता है स्टूडेंट जो बहुत ही कॉम्प्लेक्स हैं, जिसके लिए बहुत ज़्यादा क्या चाहिए आपको, टाइम और मैनेज, मतलब यू नो बहुत ज़्यादा वो कॉस्टली है, बट रोबोट जो है वो उसको आराम से कर सकते हैं।
नेक्स्ट है what is IRNS, Indian remote sensing satellite system, and what role can play conservation of biodiversity in drought monitoring and assessment, how far remote sensing has been successful in doing this. Remote sensing satellite के बारे में मैंने बताया था, कौन से होते हैं जो पिक्चर्स लेते हैं, राइट। और इतना बड़ा इंडिया स्टूडेंट, ठीक है, इतना बड़ा इंडिया स्टूडेंट, इतना बड़ा इंडिया, इसको यू नो एनालाइज करना, इसकी हर एक लैंड को एनालाइज करना थोड़ा मुश्किल है, बहुत बड़ा टास्क है स्टूडेंट, जिसमें हमें इसरो जो है वो हमारी बहुत हेल्प कर सकती है कि किस इलाके में ड्रॉट आ सकता है, किस इलाके में एवरग्रीन फॉरेस्ट मिलते हैं हमें, किस इलाके के अंदर वेस्ट बहुत ज़्यादा जनरेट हो रहा है, किस इलाके के अंदर वेस्ट जो लैंड का वेस्ट है वो बहुत ज़्यादा हो रहा है ना, किस इलाके में बारिश बहुत अच्छी हो रही है। तो रिमोट सेंसिंग जो सैटेलाइट्स हैं वो हमें बहुत हेल्प कर सकते हैं स्टूडेंट, हमारे इंडिया की हर एक टाइप की लैंड फॉर्म को और हर एक टाइप की जियोग्राफी को समझने में, ठीक है जी। ओके ओके, नेक्स्ट बात करते हैं what is the current status of tuberculosis in India. Tuberculosis, TB पता है ना आपको, one of the leading you know ऐसी डिजीज है स्टूडेंट जो बहुत ज़्यादा disease you know death cause करती है। एंड टीबी का जो मेन जो है, जो लिंक है वो हमारी पॉवर्टी से रिलेटेड। दैट्स वाई स्टूडेंट ये यू नो सोशली भी ये डिजीज़ जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, ये सोशल कनेक्ट बहुत ज़्यादा इस डिजीज़ का, सोशल स्टिग्मा बहुत बड़ा है इस डिजीज़ को लेकर, और ये सोशल इशू से बहुत ज़्यादा कनेक्टेड है, जैसे कि पॉवर्टी हो गया, ठीक है, क्योंकि जो बंदा पुअर है स्टूडेंट वो क्या नहीं कर सकता इस डिजीज़ के लिए, उसके पास ना तो टाइम है ना इसके लिए उसके पास पैसा है, बहुत कुछ है स्टूडेंट इस डिजीज़ को। हालांकि ये क्योरेबल डिजीज़ है स्टूडेंट, बैक्टीरियल डिजीज़ है, आप इसको क्योर कर सकते हैं आराम से, but you need to a very high nutritious diet, ठीक है, आपको डाइट लेनी पड़ेगी इस डिजीज़ को क्योर करने के लिए, आपको बहुत सारा टाइम चाहिए, आपको रेस्ट चाहिए बहुत सारा, बॉडी आपको हाइजीनिक कंडीशंस मेंटेन करके रखनी पड़ेंगी, आपको रेगुलर डॉक्टर का पास विजिट करना पड़ेगा। बट जो एक पुअर पर्सन होता है उसके पास इतना टाइम होता नहीं है। क्यों नहीं होता भाई? भाई उसको काम करने जाना है रोज डेली, है ना। अगर मान लो कोई एक लेबर वर्क है, लेबर वर्कर है, उसके, उसकी फैमिली है, उसका सब कुछ है, और अगर मान लीजिए उसको ट्यूबरक्लोसिस हो जाता है तो वो टू टू थ्री मंथ तक वो बेड रेस्ट पे नहीं आ सकता। यस और no? So that's why student this is really important कि आप जो जैसे ट्यूबरक्लोसिस जो डिजीज है स्टूडेंट उसको आप क्या कर सको, मैनेज कर सको, किस पे, कैसे मैनेज कर सको, गवर्नमेंट पॉलिसीज के थ्रू, अवेयरनेस के थ्रू, है ना। सेकेंड चीज यहाँ पे ड्रग रेजिस्टेंस की मेन बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। क्यों? क्योंकि जो ट्यूबर ट्यूबरक्लोसिस है, जो टीबी है स्टूडेंट, अगर आप उसकी मेडिसिन बीच में छोड़ देते हो, आपको भी पता है बैक्टीरिया को किल करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, एंटीबायोटिक।
एंटीबायोटिक यूज़ करते हैं, बट जब पेशेंट जो है अगर वो मेडिसिन को कंटिन्यू नहीं करता तो जो एक टाइप की एंटीबायोटिक्स है, जब नेक्स्ट टाइम टीबी दोबारा से उसके सिम्टम्स दिखेंगे तो ये एंटीबायोटिक उस पर काम नहीं करेगी, जिसको हम एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस कहते हैं। कि मतलब एक बार आपने जो दवाई खाई, अब जब दोबारा आपको वही डिजीज़ के सिम्टम्स आएंगे, आपके ऊपर वो मेडिसिन या वो दवाई आप पे काम नहीं करेगी, जिसको हम एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस कहते हैं। अगर मैं आपको सिंपल सिंपल वे में समझाऊं तो क्लियर आपको ये बात? ठीक है। तो स्टूडेंट्स होता क्या है ट्यूबरक्लोसिस के केस में, ठीक है, पेशेंट क्या होता है जब वो मेडिसिन लेकर आता है स्टार्टिंग में तो ठीक होना शुरू हो जाता है, फिर वो क्या करते हैं, वो स्किप कर देता है मेडिसिन को, या वो उसको अफोर्ड ही नहीं कर पाता। एंड प्रॉब्लम is that कि एक बार तो डिजीज़ जो है वो थोड़ी सी आपको ख-, मतलब आपकी लो होना शुरू हो जाती है, उसकी इंटेंसिटी लो हो जाती है, बट धीरे धीरे टाइम के साथ वो फिर से क्या होती है, बहुत ही एग्रेसिव तरीके से वो आपकी बॉडी के अंदर फिर से आ, उसके सिम्टम्स आएंगे जो दोबारा से उस एंटीबायोटिक के थ्रू क्या नहीं होंगे, क्योर नहीं होंगे। अब आपको मेडिसिन जो है उसको चेंज करना पड़ेगा, उसका मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर चेंज होगा, तब जाके वो उसके ऊपर एक्ट कर पाएगी। समझ में आई ये बात? यस और नो, क्लियर हुई? ठीक है जी, तो क्लियर है तो आगे चलते हैं। फिर नेक्स्ट है स्टूडेंट हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो क्या किस पे है, deteriorating ecosystem of Western Ghats, salient features of Madhav Gadgil report. थोड़ा सा मे भी हो सकता है आपको थोड़ा सा ब्लर दिख रहा हो, बट कोई बात नहीं, मेरी वर्डिंग पे आप ध्यान दीजिए। और deteriorating ecosystem of Western Ghat, आपको भी पता है स्टूडेंट हमारे इंडिया के दो घाट है, ये इधर वाला वेस्टर्न घाट और इधर वाला ईस्टर्न घाट। तो जो हमारा वेस्टर्न घाट है स्टूडेंट, उसके इकोनॉमिकली या इकोसिस्टम के ऊपर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ रहा है। आप बॉम्बे के आसपास जाइए स्टूडेंट, आज से बॉम्बे पचास साल पहले विजिट करते हो और अब विजिट करो, दोनों के फोटोज़ में भी अगर आप डिफरेंस देखोगे तो आपको बहुत बड़ा डिफरेंस दिखेगा। क्यों? क्योंकि जो बॉम्बे है उसके अंदर ऑलमोस्ट जो उसका साइड वाला वेस्टर्न घाट है वो ख़त्म हो चुका है। क्यों? क्योंकि एक्सप्लॉयटेशन की वजह से, इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से, टूरिज्म की वजह से। एक वहाँ पे फिल्म इंडस्ट्री है तो उसको बहुत सारा you know land चाहिए होता है, तो वो उसके लिए वो लैंड परचेज कर लेते हैं और वो हिल्स जो है उनको वो रिमूव करते जा रहे हैं, माउंटेन्स को वो रिमूव करते जा रहे हैं। तो वेस्टर्न घाट का जो इकोसिस्टम है स्टूडेंट, उसके ऊपर ह्यूमन बीइंग का एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा है वहाँ पे, that leads to the degradation of Western Ghat. तो इसी पे वो बात कर रहे हैं। नेक्स्ट है discuss the impact of industrial effluents on the aquatic life with reference to the rivers of Punjab. आपको पता होना चाहिए कि पंजाब के अंदर इतनी सारी मेजर रिवर्स हैं, छोटी बड़ी मिलाकर बहुत सारी रिवर्स आती है पंजाब के अंदर।
लेकिन जो इंडस्ट्रीज हैं वो क्या करती हैं, पॉल्यूटेड वाटर उसके अंदर डालना शुरू कर देती हैं, जिसकी वजह से पूरी रिवर जो है वो पॉल्यूट हो जाती है। इसके ऊपर उसने क्वेश्चन पुट किया आपसे, तो आपको वो क्वेश्चन बताना है, ठीक है, इसका आंसर करना। नेक्स्ट है स्टूडेंट, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के ऊपर क्वेश्चन है यहाँ पे, इंडियाज इंडस्ट्रियलाइजेशन थ्रस्ट। तो ये एक बड़ा सारा क्वेश्चन है, इसको आपको एड्रेस करना है। नेक्स्ट बिल्कुल जो है वो हमारा अर्बन सेटलाइजे सेटलमेंट्स पे है, जैसे कि urban slabs, slums, slum area देखिए आपने, अर्बन एरिया के साइडों में जो स्लम एरियाज होते हैं, इतने बड़े बड़े स्लम एरियाज होते हैं, है ना। तो उस पर क्वेश्चन कहता है slum area poses a serious challenge before the urban planners. According to the estimate by 2030, 50% of India की पॉपुलेशन जो है वो अर्बन एरियाज में रह रही है, ठीक है। The impact of globalization and urbanization has stimulated the urban migration, resulting in a situation where center state collaboration could be to key solve the riddle and resettling and house the newly migrated urban population. As an administrator responsible for the cohesive urban development of the what policy initiative would you propose to meet the emerging challenge? कहता आप अपने आप को मान के चलिए कि आप एक एडमिनिस्ट्रेटर हैं जो क्या कर रहे हैं, जो ऑनगोइंग जो माइग्रेशन है उसके लिए आपको पॉलिसीज बनानी है कि भाई जो इस सिटी के अंदर माइग्रेशन हो रहा है उसको कैसे टैकल करना है, ठीक है, उसको कैसे टैकल करना है हमें, इसके ऊपर वो क्वेश्चन पुट कर रहे हैं। तो क्या करेंगे आप as a PCS officer, as a administrator? तो कमेंट कीजिए स्टूडेंट। मान लीजिए आप चंडीगढ़ के क्या हैं, एडमिनिस्ट्रेटर हैं, और आसपास बहुत ज़्यादा क्या हो रही है, माइग्रेशन हो रही है, आपको पता है, और हाउसिंग के लिए, हाउसिंग पर्पज़ के लिए हाउसिंग की डिमांड बढ़ती जा रही है, तो उससे रिलेटेड आपकी क्या पॉलिसीज़ होंगी? क्या आप करप्शन करोगे, क्या आप मिनिस्टर को बहुत बड़ा घर दे दोगे, है ना, या मान लीजिए गवर्नमेंट ने वहाँ पे फ्लैट बनाने का ऑफर दिया आपको और आपने दस फ्लैट उठा के अपने नाम पे कर लिए, दस मिनिस्टर के नाम पे कर दिए, ठीक है, दस बिल्डर के नाम पे कर दिए, और बचा खुचा जो एक दो बच गए वो आपने दे दिए। क्या आप ऐसे करोगे? या ऑनेस्टी के साथ, एक वेल प्लानिंग के साथ, जो आप इतना एजुकेशन आपने ली है, आप पढ़े हो, क्या उसके अकॉर्डिंग आप you know planning करोगे? क्या करोगे? कमेंट करो, ठीक है जी, ओके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, लेटेस्ट वर्ल्ड हेल्थ रिपोर्ट जो है वो क्लेम करती है कि इंडिया जो है सेकंड मोस्ट अनइक्वल कंट्री है। अनइक्वालिटी बढ़ती जा रही है स्टूडेंट, आपको भी पता है, जो इंडिया के टेन परसेंट पॉपुलेशन है उसके पास इंडिया का सत्तर से अस्सी परसेंट पैसा है। अनइक्वालिटी सोचिए कि एक परसेंट, एक तरफ दस परसेंट लोगों के पास इतना पैसा और बाकी जो नाइन्टी परसेंट पॉपुलेशन है उसके पास कितना पैसा है। तो यहाँ पे आप जो है क्या कीजिए, कंपैरिजन कीजिए और फिर उसको आप यहाँ पे टैकल कीजिए, ठीक है जी।
कर लोगे टैकल क्वेश्चन को? नेक्स्ट है the disposal of solid waste in any urban conglomerate is a formidable task, evaluate the context of your state. ठीक है, सॉलिड वेस्ट जो रोज हमारा कचरा बनता है उसको आप कैसे हैंडल करोगे, इस पे क्वेश्चन पुट कर रहा है वो। ठीक है, नेक्स्ट है suggest steps to make education more inclusive for the deprived stratum of the society. ठीक है, एजुकेशन पे वो क्वेश्चन पुट कर रहे हैं। फिर जो क्वेश्चन है नेक्स्ट हमारा, in present situation and style of police working, suggest an approach to make police organisation more efficient and modern to maintain the law and order in the country. Explain the three major legislative measures for the women empowerment in India. ठीक है, तो पहला पुलिस पे क्वेश्चन है कि पुलिस को कैसे ज़्यादा एफिशिएंट एंड मोर क्या बनाया जा सकता है, एम्पावर किया जा सकता है। तो कैसे करोगे? मान लीजिए आप एक आईपीएस ऑफिसर है, आप डीएसपी हैं, तो पुलिस में कैसे रिफॉर्म करोगे? तो सबसे पहले आप क्या रोकोगे? करप्शन रोकोगे, है ना। और पुलिस के अंदर क्या करोगे आप? रिफॉर्म्स लाने की ट्राई करोगे, है ना। दे आर मोर एक्टिव, ठीक है, मोर पार्टिसिपेंट। स्किल, स्किल होना बहुत ज़रूरी है आज के टाइम पे। जो न्यू चैलेंजेस आ रहे हैं, साइबर क्राइम, ये वो, है ना, उन चीज़ों को वो टैकल कर सके। ठीक है, ओके। नेक्स्ट है explain three major legislative measures for the women empowerment. Women empowerment करने के लिए ऐसी कौन सी तीन लॉज है जिनको पास किया गया? तो कोई बता सकता है कि ऐसे कौन से तीन लॉज हैं जो विमेन को एम्पावर कर रहे हैं यहाँ पे? बताओ। एक तो चलो मैं बता देती हूँ, दो आप बता दो मेरे को। अभी अभी जो हमारे लेजिस्लेचर के अंदर क्या किया, थर्टी थ्री परसेंट रिजर्वेशन कंफर्म कर दी गई है इन द पार्लियामेंट। ठीक है, तो आप मेरे को दो, आप मेरे को बता दो, एक मैंने बता दिया आपको। ठीक है जी, ओके, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके ओके स्टूडेंट, ठीक है। तो फिर हम चलते हैं वापस से हमारी पीपीटी के ऊपर। तो ठीक है जी, तो क्लियर हुआ स्टूडेंट्स आपको? ठीक है, क्लियर हुआ आपको जीएस पेपर फोर किस तरीके से टैकल करना है और इसके क्वेश्चंस भी समझ आए आपको? ठीक है जी, तो ठीक है स्टूडेंट, इसी के साथ मैं ये सेशन यहाँ पे ओवर करूँगी। But before that see here student, हमारा न्यू बैच स्टार्ट हो चुका है for the punjab civil services। आप ज्वाइन कर सकते हैं, इस टाइम क्लासेस चल रही हैं for the geography and environment. Please आप ज्वाइन कर कीजिए, लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और इवन इन वीडियोस को आप शेयर भी कीजिए, लाइक भी कीजिए, यू नो सब्सक्राइब भी कीजिए, ठीक है, ओके। और ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए इवन आप सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का नोटिफिकेशन का बटन दबा के रखो, सो दैट जब भी मेरी वीडियो आए तो आपको उसी टाइम उसका पता चल जाए। ठीक है जी, ओके, ठीक है। तो मैं ये सेशन यहाँ पे ओवर कर रही हूँ। Thank you, have a nice day.